Rapid Technologies आपका इस वीडियो में स्वागत करता है इस वीडियो में हम Petrol Prices का API देखने वाले है ये API आपको हर एक State और Cities का Petrol Price देगा तो चलिए फिर देखते हैं कि ये API कैसे काम करता है हम एक Simple Get Request को Call करेंगे और ये API हमें सभी Districts का Data JSON format में देदेगा इसमें आपको बस State का Parameter पास करना होगा जिससे ये State के सभी Districts के Rates आपको मिल जाएंगे ये देखिए पूरा Data इस API ने Load कर दिया है इस API ने Total 36 Cities का Data Load कर दिया है इसमें आपको City का नाम, Today's Price और Yesterday's Price के Fields देखने मिलेगा ऐसे आपको किसी भी State का Data इस तरह आसानी से मिल जाएगा ये API आप आपके Website या App में Easily Use कर पाओगे State के Field में हम अगर गुजरात Enter करेंगे तो ये API हमें इस State के सभी Districts का Data बिलकुल इसी तरह देदेगा और फिर हम एक Particular City के Last 10 दिन के Price Records भी आसानी से देख पाएंगे और इसी तरह आपको एक Specific City का Data भी Easily मिल जाएगा आपको बस State को City से Replace करना होगा और अब इस बार City का Parameter इसमें Send करना होगा हम City में आहमदाबाद को Enter कर लेते हैं ये API अहमदाबाद शहर के Last 10 दिन के Rates की History हमें दे देगा तो जैसे कि आप देख सकते हो इस API ने हमें इस City का Proper Data दे दिया है Latest Date और Latest Price के साथ बाकी 10 दिनों की Petrol Price की History आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगी इस History में आपको Date, Price और Price Change रूपीज के Fields देखने मिलेंगे तो देखा आपने कितना आसान है ये हम इसी तरह हर एक District का Data आसानी से देख पाएंगे बस City का Parameter आपको Update करना होगा अगर हम City में पुने एंटर करेंगे तो ये पुने का Petrol Price आपको दे देगा चलिए, हम ये Price compare करके देखेंगे ये API हमें Latest Price 106.01 दिखा रहा है हम नई टैब पे गुगल पे पुने का Petrol Rate सर्च करके देखते हैं और ये बिल्कुल सही दिखा रहा है ये API आपको हमेशा Updated Price दिखाएगा तो फिर अगर आपको ये API के requirement है तो हमें आज ही contact करे और अपने सिस्टम में ये API integrate कर लीजिए हमारे contact details आपको इस वीडियो के description में मिल जाएंगे और हमारा अगला वीडियो भी काफी interesting API पे रहेगा तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद